Hello students, so once again you all are most welcome is in class 12 psychology chapter number 6 अभिवृत्ति एवं सामाजिक संज्ञान, जो कि हिंदी मीडियम में है स्टूडेंट्स यहाँ पर, और इंग्लिश मीडियम का भी समान वेलकम है, समान स्वागत है। अगर आप इंग्लिश मीडियम के हैं तब भी हमसे बने रह करके अपनी स्टडी को कर सकते हैं और चीज़ों को समझ सकते हैं। कंसेप्ट समझिए, उसके बाद आप डेफिनेटली अपनी इंग्लिश के जो टेक्स्ट बुक है उसे आप रीड कीजिए, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पर ये जो चैप्टर है, जैसा कि मैंने हमेशा कहा है कि एटीट्यूड एंड सोशल कॉग्निशन या अभिवृत्ति एवं सामाजिक संज्ञान एक बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। और आज मैं फिर यह बात कहना चाहूँगा, आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं स्टूडेंट्स। आज का जो टॉपिक होगा अभिवृत्ति को प्रभावित करने वाले कारक या हमारे एटीट्यूड्स को जो फैक्टर्स हैं जो उसे अफेक्ट करते हैं, जो उसकी वजह से हमारे एटीट्यूड के अंदर परिवर्तन होता है, चेंजेस होता है, उनको आज हम पढ़ने वाले हैं। सो, अगर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं या आप आ, किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या आप जस्ट एक लर्नर है जो कि अपनी नॉलेज को बढ़ाना बढ़ाना चाहते हैं या जानना चाहते हैं कि हमारे एटीट्यूड के अंदर परिवर्तन होता क्यों है, आप सभी का स्टूडेंट्स मैं दोबारा से एक बार मोस्ट वेलकम करना चाहूँगा और लेके आपको आगे चलना चाहूँगा इस चैप्टर में इन डेप्थ। और हम यहाँ पर जाने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले जैसा कि मैंने बताया, आज का जो वीडियो एजेंडा है अभिवृत्ति परिवर्तन को प्रभावित करने वाले कारक, वह कारक हम लोग जानेंगे। और बेसिकली यहाँ पर चार हमें जो कारक मिलते हैं, फोर फैक्टर्स मिलते हैं स्टूडेंट्स। पहला है पहले से विद्यमान अभिवृत्ति की विशेषताएं, मतलब हमारे अंदर कुछ ऐसे एटीट्यूड्स पहले से अवेलेबल हैं और उसकी उनकी अपनी एक स्पेशलिटी है, और बिकॉज ऑफ दैट रीजन कि हम उसकी वजह से हमारे एटीट्यूड के अंदर कैसे परिवर्तन होता है, ये पहला रीजन हो गया। दूसरा स्रोत की विशेषताएं, मतलब जो सोर्सेज हैं, जिन सोर्सेज से आपको बेसिकली आपको जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है उनकी क्या स्पेशलिटी है जिसकी वजह से आपके एटीट्यूड के अंदर परिवर्तन आ रहा है, हम इसे भी जानेंगे ध्यान से। संदेश की विशेषताएं, मतलब जहां से भी आप संदेश ले रहे हैं, जहां से इंफॉर्मेशन गैदरिंग आपको हो रही है, उसकी क्या स्पेशलिटी है, उस संदेश की क्या स्पेशलिटी है, ठीक है, हम उसे भी समझेंगे। लक्ष्य की विशेषताएं कि आपका लक्ष्य क्या है, उसको भी हम यहाँ पर डेप्थ में समझेंगे स्टूडेंट्स। चलते हैं स्टूडेंट्स, मैं आपको दोबारा से अगर बता दूं कि मैं जो ये बुक यहाँ पर फॉलो कर रहा हूँ, ये क्लास ट्वेल्थ साइकोलॉजी की एनसीईआरटी हिंदी मीडियम की बुक है स्टूडेंट्स। सो हिंदी मीडियम के बुक से मैंने आप सबको साइकोलॉजी यहाँ पर एनसीईआरटी बेस्ड पे जो है आपको समझा रहा हूँ। सो आई होप कि आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और एनसीईआरटी एक ऐसी बुक है जिसे आप सबको फॉलो करना चाहिए अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, UPSC या आ, किसी भी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो उसी के पैरेलल में आते हैं या उसी के लोअर ग्रेड में आते हैं, तो बहुत ही बेस्ट माना जाता है। इसी वजह से मैं एनसीईआरटी मनोविज्ञान की बुक को ही फॉलो कर रहा हूं आपके लिए। सो बिल्कुल वरी नहीं होना है और चलते हैं टॉपिक को कवर करते हैं स्टूडेंट्स।
हमें हेडिंग मिलती है स्टूडेंट्स अभिवृत्ति परिवर्तन को प्रभावित करने वाले कारक। मतलब हमारे एटीट्यूड के अंदर जो परिवर्तन होता है वह किन कारणों की वजह से प्रभावित होता है। यहाँ बता रहे हैं कि क्या अभिवृत्ति परिवर्तित होगी, मतलब क्या आपके एटीट्यूड के अंदर परिवर्तन होता है या होगा, यदि ऐसा हुआ तो यह किस हद तक होगा। फिर ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात इन्होंने पूछा कि अगर आपके एटीट्यूड के अंदर परिवर्तन हो भी रहा है, आपके अभिवृत्ति के अंदर परिवर्तन हो भी रहा है, तो किस हद तक हो रहा है। यह एक ऐसा प्रश्न है जो अनेक मनोवैज्ञानिकों को समस्या में या समस्या या उलझन में डाल देता है, राइट। जैसे कि अगर आपका कुछ एटीट्यूड है उसके अंदर क्या परिवर्तन होना है, वहां पर एक क्वेश्चन मार्क लग जाएगा, या उसके अंदर परिवर्तन होना है तो किस हद तक होना है, उसके अंदर भी उसको लेकर भी क्वेश्चन मार्क लग जाएगा। सो इस चीज को एक बहुत ही इंटरेस्टिंगली हमें समझना है स्टूडेंट्स। कह रहे हैं कि हालांकि अभिवृत्ति परिवर्तन को प्रभावित करने वाले निम्न प्रमुख कारों कारकों पर अधिकांश मनोवैज्ञानिक सहमत है। यहाँ पर हम कुछ जो कुछ कारण देखेंगे स्टूडेंट्स, इन कारणों पे अधिकतर जो मनोवैज्ञानिक है वो सहमति अपनी जताते हैं और इसी वजह से हम यहाँ पर इन कारकों को पढ़ने वाले हैं। सो वह कौन से कारक हैं जिसकी वजह से हमारे अभिवृत्ति के अंदर या हमारे एटीट्यूड के अंदर परिवर्तन होते हैं, हम उसे जल्दी से देख लेते हैं। सो सबसे पहला कारक स्टूडेंट्स हमें मिलता है, बता रहे हैं कि पहले से विद्यमान अभिवृत्ति की विशेषताएं। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, पहले से विद्यमान अभिवृत्ति की विशेषताएं, इसका मतलब होता है कि हमारे अंदर कुछ पहले से एटीट्यूड हैं और उन एटीट्यूड की अपनी एक स्पेशलिटी है, राइट। अब उन एटीट्यूड की जो भी अपनी स्पेशलिटी है उसके बेसिस पे हमारे जब एटीट्यूड के अंदर या हमारे अभिवृत्ति के अंदर जो परिवर्तन होना है वह यह डिसाइड यहाँ पर हो रहा है कि उनकी विशेषताएं कितनी हैं, राइट, वो किस हद तक वो विशेष से हैं कि जिसके बेसिस पे हमारे एटीट्यूड के अंदर परिवर्तन होना है। जैसे कि ये समझा रहे हैं कि पूर्व में उल्लिखित अभिवृत्ति की सभी चार प्रमुख विशेषताएं अर्थात कर्षण शक्ति जो कि सकारात्मकता या नकारात्मकता होती है इसके अंदर, चरम सीमा जो कि इसे आप कह सकते हैं ना एक लिमिट सर्टेन पर्सन की होती है, पस, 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 किसी भी पर्सन का एक एक्सट्रीमनेस होता है किसी भी एटीट्यूड को लेकर के, राइट। सरलता या जटिलता, कॉम्प्लेक्सिटी या एक सिंप्लिसिटी हो गया, मैं इन सबको डिटेल में अभी डिस्कस करूंगा। केंद्रिकता जिसे हम सेंट्रलिटी कह सकते हैं या अभिवृत्ति की सार्थकता, कह रहे हैं कि अभिवृत्ति परिवर्तन को निर्धारित करती हैं। ठीक है, अब आपको यह समझना है कर्षण शक्ति क्या है। कर्षण शक्ति का मतलब यहाँ पर कर्षण शक्ति का इंग्लिश में मतलब होता है स्टूडेंट्स बैलेंस, एक तरह से बैलेंस हो गया, राइट। कर्षण का मतलब बैलेंस होता है। बैलेंस कहने का मतलब कि आपकी वैलेंसी, आप किस तरह के पर्सन है, आपका जो एटीट्यूड है, आपकी जो अभिवृत्ति है क्या सकारात्मक है, तो ये एक विशेषता है आपके जो पहले से विद्यमान आपकी विशेषता है, राइट। क्या वो सकारात्मक है या वो नकारात्मक है, तो ये कर्षण शक्ति में आ गया। तो हो सकता है जो भी पर्सन हो जिसके एटीट्यूड को हम परिवर्तित देखना चाह रहे हैं या जिसका एटीट्यूड परिवर्तन, जिसके एटीट्यूड को परिवर्तित हम करना चाह रहे हैं, वो कैसा है, उसका एटीट्यूड, उसकी अभिवृत्ति कैसी है, सकारात्मक है कि नकारात्मक, दोनों में से कुछ ना कुछ हो सकते हैं या मीडियोकर हो सकती है, राइट। उसके बाद चरम सीमा। चरम सीमा का मतलब होता है कि कोई एक पर्सन है वो किसी भी एटीट्यूड के साथ अगर आ, उसकी विशेषता अगर एटीट्यूड बनी हुई है आ, तो उसकी एक अपनी एक एक एक्सट्रीमनेस होगी, एक मतलब उसकी एक लिमिट होगी। कहने का मतलब आप ऐसा समझिए उसकी एक लिमिट होगी, राइट। लिमिट कहने का मतलब यहाँ पर यह है जैसे कि आपका कुछ एटीट्यूड है, लेट्स से कि आपका एटीट्यूड है कि आ, हमें जो है वेजिटेरियन रहना है, आप इस एटीट्यूड को मानने वाले हैं कि वेजिटेरियन ही हमें हमें वेज खाना खाना चाहिए, हमें नॉन वेज नहीं खाना चाहिए। तो आपके कुछ रीजन होंगे उसको लेकर के, उसके क्या फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से, क्या वो नॉलेज बेस में है या किस वजह से, किसी की कहने की वजह से है, किस रीजन से वो आपका ऐसा एटीट्यूड बना हुआ है, राइट, जो आपके बिहेवियर में दिख रहा है कि आप वेजिटेरियन हो, तो उसकी एक अपनी लिमिट होगी। क्या अगर उसको ब्रेक करना है, आपके जो वेजिटेरियन होने को जो आपका एटीट्यूड है उसको अगर ब्रेक करना है, क्या वो ब्रेकेबल है? अगर उसकी लिमिट जस्ट बिगिनिंग में होगी, बिगिनिंग फेज में होगी, ज़्यादा आपको स्ट्रांग बिलीफ अगर उस पर नहीं होगा, आपको उसके बारे में अच्छे से डेप्थ में नहीं नॉलेज है या आप उस पर इतना ज़्यादा टिके नहीं हैं, तो आप ऑब्वियसली बात है ऑब्वियसली बात है कि आपके एटीट्यूड के अंदर चेंजेस देखने को मिल जाएगा। लेकिन आप एकदम एक्सट्रीम पॉइंट पे पहुंच चुके हैं, चरम सीमा पे हैं बिल्कुल, है ना, तो वहां पर आपके एटीट्यूड को बदलना बड़ा मुश्किल है। तो इसलिए यहाँ पर चरम सीमा शब्द का इन्होंने इस्तेमाल किया है, जो कि हमारे पहले से विद्यमान अभिवृत्ति की विशेषता में आता है। ये सरलता या जटिलता, आपका एटीट्यूड कैसा है, बहुत सरल है या बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, आपने उसे बहुत कॉम्प्लेक्स कर रखा है, तो यह मतलब ये भी एक विशेषता है जिसके बेसिस पे आपके एटीट्यूड के अंदर परिवर्तन लाना इजी या हार्ड या डिफिकल्ट हो सकता है। केंद्रिकता, केंद्रिकता मतलब अल्टीमेट आपका एटीट्यूड एक सेंट्रल आपका एक व्यू होगा। जैसे होता नहीं कि कुछ पर्सन का अलग अलग, मतलब हम लोग का अलग अलग एटीट्यूड होता है, लेकिन हम लोग कहीं ना कहीं एक सेंट्रल हमारा पॉइंट होता है, है ना। जैसे कि अब कोई एक व्यक्ति है, उसके अंदर अलग अलग तरह के एटीट्यूड्स है, लेकिन उसका कहीं ना कहीं एक एक मुख्य उसका कुछ उद्देश्य होगा, कुछ एक सेंट्रल उसका एक व्यू पॉइंट होगा जहां पर वो पहुंचना चाहेगा या जहां पर अपने आप को फिजिबल मानता है, जहां पर अपने आप को एग्री मानता है, ऐसा आप कहें कि जहां पर अपने आप को मोस्ट सुटेबल मानता है, तो उसका केंद्रिकता हो गई वो, है ना। तो ये, या इसे हम अभिवृत्ति की सार्थकता कह सकते हैं। अभिवृत्ति की सार्थकता कहने का मतलब जहां उस व्यक्ति को लगता है कि हाँ ये जो उसकी अभिवृत्ति है बिल्कुल उसके अकॉर्डिंग है, चीजें उसके अकॉर्डिंग चल रही है। तो ये सभी क्या है, ये पहले से हमारे अभिवृत्ति के अंदर विद्यमान विशेषताएं हैं और इन्हीं के अंदर जब हमें एक स्ट्रांगनेस या इसके अंदर मतलब एक वीकनेस हमें जब दिखाई देती है, उसके बेसिस पे हमारे अभिवृत्ति के अंदर परिवर्तन देखने को मिलता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, कर्षण शक्ति जो पॉजिटिव नेगेटिव हो सकती है, चरम सीमा एक आपकी लिमिट हो गई, और सरलता या जटिलता हो गया, केंद्रिकता हो गई। कह रहे हैं यह अभिवृत्ति की सार्थकता मतलब आपका जो अभिवृत्ति है, आपकी जो आपका जो एटीट्यूड है, आप उसे कितना सहमत है, है ना, ये कैसा है आपका एटीट्यूड, बेसिकली उससे आप क्या समझते हैं, है ना, उसको आप कितना अच्छे से लेते हैं, उस चीज को आप कितना उसके अंदर बिलीव करते हैं, है ना, कुछ इस तरह से आप समझने का एफर्ट कीजिए। कह रहा है सामान्यतः सकारात्मक अभिवृत्तियों को नकारात्मक अभिवृत्तियों की तुलना में परिवर्तित करना आसान है। अब यहाँ पर बात समझिए, कह रहे हैं सकारात्मक जो अभिवृत्ति होती है वो नकारात्मक अभिवृत्ति के तुलना में बदलना ज्यादा ईजी है। कहने का मतलब ये है कोई सीधा सीधा साधा बच्चा अगर है या कोई एक मतलब आ, सिंपल पर्सन है जो अपने एटीट्यूड को सही दिशा में एक नॉर्मल सा मतलब अपना उसका एक लाइफ रूटीन है, उसको बिगाड़ना ईजी है कंपेरेटिवली जो बिगड़ा बच्चा है, बिगड़ा बच्चा इन द सेंस देखो बिगड़ा और अच्छा होने की जो डेफिनेशन है होती है बेसिकली हम ही ने बनाई है, किसको हम बिगड़ा समझते हैं और किसको अच्छा समझते हैं, ये हमारे डेफिनेशन, हमारी जो परिभाषा हमने बना रखी है, जो समझ रखी है, उसके ऊपर डिपेंड करता है, है ना। तो ये बिगड़ा अच्छा होना भी कुछ सर्टेनिटी नहीं है कि किसको हम बिगड़ा बोल सकते हैं, किसको अच्छा बोल सकते हैं। लेकिन मेरे कहने का मतलब आपको समझना है, जो कहना आपको चाह रहा हूँ, जो बताना आपको चाह रहा हूँ मैं, है ना, कि कोई अगर एक पढ़ने में होशियार बच्चा ले लो जस्ट फॉर एग्जांपल, उसके अंदर कोई बुराई नहीं है, बुराई नहीं है मतलब उसके अंदर कोई स्मोकिंग करने की आदत नहीं है, उसके अंदर कोई और उल्टी सीधी जैसे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के चक्कर में पढ़ना, ऐसी उसके अंदर आदतें नहीं है, उसको बिगाड़ना या उसको नेगेटिव की तरफ लेके जाना ज़्यादा ईजी है कंपेरेटिवली जो जो पहले से इन सब आदतों में है उसको सुधारना, उसको पॉजिटिव की तरफ लेके जाना वो मुश्किल है। ठीक है, आई होप आप समझ गए। कह रहे ये तो पहली बात मैंने आपको बता दी। कह रहे हैं चरम सीमा तथा की एक केंद्रीय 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 अभिवृत्ति को कम तीव्रता तथा परिधीय कम सार्थक अभिवृत्ति की तुलना में परिवर्तित करना कठिन है, है ना। तो चरम सीमा वही मैंने बता दिया ना कि चरम सीमा मतलब कि अगर चरम सीमा की की तथा केंद्रीय अभिवृत्ति को कम तीव्रता, मतलब कोई बंदा चरम सीमा पे है, राइट, मतलब लेट्स से कि कोई बच्चा है स्टडी को लेकर बहुत पॉजिटिव उसका एटीट्यूड है, बहुत अच्छे से स्टडी पे मन लगा के स्टडी मन लगा करता है, अब वो एकदम चरम सीमा पे है, बिल्कुल टॉपर टाइप का, जीनियस टाइप का बच्चा है। अब उसके उसको बदलने के कंपैरिजन में जो लो ग्रेड का बच्चा होगा वो इजी होगा, समझ रहे हैं ना स्टूडेंट्स। उसको बदलने की कंपैरिजन में जो लो ग्रेड का स्टूडेंट्स होगा, जो स्टडी में इतना अच्छे से नहीं पढ़ता होगा, उसको बदलना ईजी है। उसी तरह से कह रहे हैं केंद्रीय अभिवृत्तियों, केंद्रीय अभिवृत्तियों को कहने का मतलब ऐसा कोई व्यक्ति, ऐसा कोई पर्सन जिसका एक सेंट्रल अपना कुछ गोल है या सेंट्रल उसकी अभिवृत्ति है, उसको बदलना डिफिकल्ट होगा किसके कंपैरिजन में, जिसकी अभिवृत्ति परिधि है, मतलब जिसका कोई सेंटर नहीं है, कहने का मतलब है ना। जैसे कि होता नहीं कि कुछ लोग ऐसे होते हैं वो अपने बात पे टिके नहीं रहते, मतलब उनका आ, कुछ सर्टेनिटी नहीं है, उनके जीवन का कोई एक प्रिंसिपल नहीं है, कोई उद्देश्य नहीं है, है ना। तो ऐसे लोग को बदलना ज्यादा ईजी है, है ना। समझ रहे होंगे आप मेरे ख्याल से आप मेरी बात। कह रहे हैं सरल अभिवृत्तियों को बहुल अभिवृत्तियों की तुलना में परिवर्तित करना आसान है।
फिर कह रहे हैं इसके अतिरिक्त एक व्यक्ति को अभिवृत्ति में परिवर्तित की दिशा एवं विस्तार पर दिशा एवं विस्तार का भी ध्यान रखना चाहिए। कह रहे हैं जो दिशा हमारी है या उसका विस्तार है उस पर भी हमें ध्यान रखना चाहिए। कह रहे हैं एक अभिवृत्ति में परिवर्तन सर्वसम से कॉन्ग्रुएंट या संगत हो सकता है, है ना। सर्वसम कहने का मतलब जैसे कि आपका एटीट्यूड पढ़ाई लिखाई को लेकर के है, पॉजिटिव है, और आपको एक ऐसा माहौल मिल जाता है या आपको ऐसा देखने को मिलता है कि एक बच्चा पढ़ाई लिखाई की या आपके गांव का या आपके शहर का है ना, आपके नेबर का, आपके पड़ोस का मतलब, और वो बच्चा वो बच्चा मतलब बड़ी पोस्ट पे चला जाता है, तो आपका एटीट्यूड और ज़्यादा कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा और ज़्यादा पॉजिटिव हो जाएगा। उसी के कंपैरिजन में विसंगति का मतलब होता है जहां पर वो चीज़ें डिफर हो रही है। लेट्स से कि आप पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छे बच्चे हो, आपको मैथ्स बहुत पसंद है, साइंस बहुत पसंद है, साइकोलॉजी बहुत पसंद है, आप इंजीनियरिंग के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, लेकिन आपने देखा कि आपका पड़ोसी जो बच्चा है उसने इंजीनियरिंग की प्रिपरेशन करते करते उसको इतना डिफिकल्टी लेवल लगा कि वो सुसाइड कर लिया, है ना, तो वहां पर विसंगति पैदा हो जाएगी, आप भी डाउट में आ जाओगे, है ना। तो ये हो गई चीजें। तो पहला मैंने एग्जांपल जो दिया ये कॉन्ग्रुएंट है, दूसरा एग्जांपल दिया ये है इनकॉन्ग्रुएंट, जिसे आप यहाँ पर रीड आउट कर सकते हो। इन्होंने भी एग्जांपल दे रखे हैं एनसीईआरटी वालों ने एक महिला सशक्तिकरण को लेकर के। तो वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो इसलिए मैंने अपने एग्जाम्पल को ही आ, मैं यही होल्ड कर रहा हूँ। आप इसे पढ़ करके आगे की बात समझ लें, बिकॉज वो चीज़ें सेम है जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया। यहाँ पर एक फीमेल के सशक्तिकरण को लेकर इन्होंने एग्जाम्पलीफाई किया है, और जो मैंने एग्जाम्पल दिया आई होप वो भी आप अच्छे से समझ गए होंगे। मैं चाह चाहता ये हूँ स्टूडेंट्स वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो ताकि आप लोग पूरा देखो, और आप लोग करते क्या हो ना, बहुत तेजी से भगा भगा के देखते हो, और जो अच्छी बात बिल्कुल नहीं है। फिर कह रहे हैं कि यहाँ पर बेसिकली मैं एग्जांपल जरा एनसीईआरटी में बता दूं, उन्होंने क्या बोला है कि जैसे कोई महिला है, कोई फीमेल है, आप उसको फीमेल के सशक्तिकरण को, मतलब फीमेल्स को भी अपॉर्चुनिटी मिले, उनको भी आ, सारी फैसिलिटी मिले, आप उस आपको फीमेल्स को लेकर के पॉजिटिव आपका एटीट्यूड है, ठीक है। तो अगर फीमेल्स को ऐसा मिलता आप देखते हैं, आपको आपके सोसाइटी में फीमेल्स को ज़्यादा अप्रोच या ज़्यादा उनको फैसिलिटी मिल रही है ऐसा आप देखते हो, और फीमेल्स को लेकर पहले से आपका पॉजिटिव एटीट्यूड रहा है, तो वो आपका और पॉजिटिव हो जाएगा, उसे कॉन्ग्रुएंट बोलेंगे, जो एनसीईआरटी वाले एग्जांपल दिया है, ठीक है। लेकिन अगर आपने उसके अपोजिट में ये देखना शुरू किया कि फीमेल्स को ज़्यादा अगर अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो वो घर के काम धाम नहीं करेंगी, और आ, अभी हमारी जो सोसाइटी मेल डोमिनेंट है फीमेल डोमिनेंट हो जाएगी, मतलब फीमेल फीमेल जो है राज करेंगी, हुकूमत उनकी आएगी परिवार में, घर में, मोहल्ले में, तो उसको लेके हो सकता है आपको डाउटफुल भी आप हो जाओ, और हो सकता है इनकॉन्ग्रुएंसी हो जाए, वहां पर विसंगति हो जाए और नेगेटिव एटीट्यूड आपका फीमेल के प्रति हो जाए कि उनको सशक्तिकरण उनको मिले या उनको जो है ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिले। आई होप अब आप समझ गए होंगे। वही चीज यहां बता रहे हैं, कह रहा शक्तिशाली बन जाएगी, अपने पारिवारिक दायित्व को नजरअंदाज करने नजरअंदाज करने लगेगी। यह उस व्यक्ति के पहले से विद्यमान महिला सशक्तिकरण के प्रति सकारात्मक अभिवृत्ति को कम सकारात्मक या फिर नकारात्मक बना सकती है। ऑब्वियस सी बात है, बना सकती है स्टूडेंट, मैं भी इस बात से एग्री होता हूं, राइट। तो I hope आप समझ रहे हो कि यदि ऐसा होता है तो यह एक विसंगति अभिवृद्धि होगी। उदाहरण होगा, यह पाया गया कि आमतौर पर संगति परिवर्तन करना विसंगति परिवर्तन की तुलना में आसान है। कह रहा है जो संगत परिवर्तन होता है विसंगत की परिवर्तन करना में करने की तुलना में क्या होता है, आसान है। तो ये भी आप बात समझ लीजिए कि जो संगत परिवर्तन करना होता है वो विसंगत की परिवर्तन की करना आ, के करने की तुलना में जो है आ, आसान होता है, है ना। तो आ, कहने का मतलब यहाँ पर सीधा सीधा ये है कि आपके अंदर अगर संगत परिवर्तन हमें लाना है तो वो इजी है विसंगत परिवर्तन के कंपैरिजन में, क्योंकि जिसका एटीट्यूड जैसा पहले से बना होगा उसी को लेके ज्यादा उसके आगे बढ़ने के चांसेस होंगे। जैसे कि मैंने एग्जांपल दिया, कोई बच्चा अगर मैथ साइंस फिजिक्स अगर पढ़ते पढ़ने में उसको पसंद है, वो इंजीनियर बनना चाहता है, तो उसका एटीट्यूड उस, उसी तरफ रहेगा। वो एक बच्चे को सुसाइड करते हुए ऐसा नहीं मान जाएगा नहीं यार आ, उसने सुसाइड कर लिया तो मैं भी करूंगा या सभी लोग कर लेंगे, है ना, ऐसा नहीं है। फिर आगे एग्जाम्पल दे रहे हैं स्टूडेंट्स, बहुत इंटरेस्टिंग, यहाँ पर कह रहे हैं इन सबके अतिरिक्त एक अभिवृत्ति प्रस्तुत प्रस्तुत सूचना की दिशा में या प्रस्तुत सूचना की विपरीत दिशा में परिवर्तित हो सकती है। जैसे कि कोई एक प्रस्तुति अगर हम दे रहे हैं वो एक उसी डायरेक्शन में हो सकती है या उसके अपोजिट में हो सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल कह रहे हैं दांतों को ब्रश करने के महत्व का वर्णन करने वाला पोस्टर दंत रक्षा के प्रति सकारात्मक अभिवृत्ति को प्रबल बल बनाएगा, है ना। ऑब्वियस सी बात है, जो भी आपके टूथपेस्ट का जो भी एडवर्टीजमेंट करते हैं, जो कंपनीज करती हैं टूथपेस्ट वाली, वो अपने उस टूथपेस्ट को ज़्यादा पॉपुलर बनाने के लिए उसके पॉजिटिव एटीट्यूड एटीट्यूड को दिखाएंगे, उसके पॉजिटिव अभिवृत्ति को बताएंगे। मतलब अगर आप उस दंत मंजन को करोगे तो आपके दांत स्ट्रांग होंगे, व्हाइट होंगे, क्लीन होंगे और गम्स मजबूत होंगे, मतलब मसूड़े मजबूत होंगे। लेकिन अब उसको लेकर कुछ पिक्चर्स वगैरह दिखाएंगी, बढ़िया बढ़िया सुंदर सुंदर महिलाओं की पिक्चर्स दिखाएं, उनके दांत को दिखाया जाएगा, है ना। लेकिन उसी के अपोजिट में, अच्छा ऐसा जब दिखाया जाएगा तो आपका एटीट्यूड जो है उस पर्टिकुलर टूथपेस्ट को लेकर सकारात्मक होगा। लेकिन उसी के अपोजिट में उसी दंत मंजन या उसी दांत के जो आपके टूथपेस्ट है उसी पेस्ट को बता एडवर्टाइज करने के लिए अगर वो आ, मतलब आ, आपके दांतों के गंदे गंदे होल दिखाएं, आपके दांतों इन द सेंस मतलब पिक्चर्स में गंदे गंदे दांतों का होल दिखाएं या उसकी गुहिका या उसका छिद्र अगर दिखाएं, उसके होल्स जो गम्स में हो गए हैं, सड़े गले दांत को दिखाएं और फिर बोले कि नहीं आप इस मंजन को कीजिए फिर ठीक होगा, तो उस केस में जो आपका एटीट्यूड पॉजिटिव होना है वो और नेगेटिव हो जाएगा, या उसकी बात को नेगेटिव नहीं होगा, मतलब आप मानोगे नहीं उस, उसकी बात को, वो आवश्यकता से ज्यादा हो गया। मतलब कहने का मतलब एडवर्टीजमेंट करने का भी एक एक प्रॉपर तरीका होता है, है ना। अगर उसको एक सर्टेन डायरेक्शन में दिखाया जाएगा तो आप उसकी बात को मानोगे, अगर कुछ ज्यादा ही दिखाना शुरू कर दिया उन्होंने तो वहां पर आपका बिलीफ सिस्टम काम नहीं करेगा, आपका एटीट्यूड वहां बदलेगा नहीं उस टूथपेस्ट को लेकर के। वही यहां बता रहे हैं, परंतु यदि लोगों को दांतों में भयावह गुहिका या छिद्र वाले चित्र दिखाए जाए तो वे इन चित्रों पर विश्वास नहीं करेंगे और दंत की रक्षा के प्रति कम सकारात्मक हो जाएंगे। मतलब अपने उस टूथपेस्ट को लेकर के या अपने दांतों की रक्षा को लेकर के सकारात्मक जो है वो कम हो जाएंगे। शोध में यह पाया गया कि लोगों को समझाने में भय कभी-कभी बहुत अच्छी तरह से कार्य करता है ना। इससे छोटे बच्चों को अगर डराना है उसको थोड़ा बहुत डांट दो, वो ठीक है। अब उसको हमेशा डराते रहो या आवश्यकता से ज़्यादा ज़्यादा अगर डराना शुरू कर दो, वो आपको फिर वो विश्वास खो जाएगा, उसको लगेगा, उसको ये समझ में आ जाएगा कि डरा नहीं रहा है, ये बस मेरे साथ बकवास कर रहा है ये। परंतु कोई संदेश यदि बहुत अधिक भय उत्पन्न करता है तो यह संग्राहक मतलब रिसीवर वो नहीं होगा, को दूसरी दिशा में ले जाता है और इसका विश्वासोत्पादक जिसे कहते हैं, विश्वासोत्पादक प्रभाव भी कम हो सकता है। मतलब यहाँ जो बिलीव करने का जो एक क्या कहते हैं उसका इफेक्ट होगा वो कम हो जाएगा। ओके, I hope आप समझ गए होंगे इस पॉइंट को। अब हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ लेते हैं। वीडियो देखो आ, मेरे प्रयास करने के बावजूद भी तब भी बढ़ी जा रही है, अभी क्या कर सकते हैं। कह रहे हैं स्रोत की विशेषताएं, तो हमने फर्स्ट देखा था, अब सेकंड है स्रोत की विशेषताएं। स्रोत का मतलब होता है जो सोर्स है, किस सोर्स से आपके एटीट्यूड बेसिकली जुड़े हुए हैं। कह रहे हैं स्रोत की विश्वसनीयता, इसे क्रेडिबिलिटी एवं आकर्षकता, अट्रैक्टिवनेस, कह रहा है ये दो विशेषताएं जो अभिवृत्ति परिवर्तन को प्रभावित करती हैं, है ना। तो ये दो विशेषताएं हैं, एक विश्वसनीयता, आप मतलब किसी चीज को लेकर कितना बिलीफ सिस्टम आपका बन चुका है या कितना अट्रैक्ट उसकी तरफ हो चुके हो। कह रहे हैं अभिवृत्तियों में परिवर्तन तब अधिक संभव है जब सूचना एक उच्च विश्वसनीय स्रोत से आती है। अब इसको मैं जल्दी जल्दी एग्जाम्पलीफाई कर दूं, ज्यादा रीड आउट नहीं करूं। जैसे कि स्टूडेंट्स होता ये है ना कि आप लेट्स से कि अगर आपको अगर आपको लेट्स से कि आपको कोई अगर एक कंप्यूटर परचेज करना है, कोई लैपटॉप को आपको परचेज करना है, राइट, कोई लैपटॉप या कंप्यूटर परचेज करना है, उसको अगर एक गांव का बच्चा या कोई रैंडम ऐसे ऑर्डिनरी कोई बच्चा उसको अगर एडवर्टाइज करे कि बोले कि नहीं ये कंप्यूटर मेरा बहुत अच्छा है, ये लैपटॉप बहुत अच्छा है, आप इसे ले लो, इसके अंदर ये ये सारे फीचर्स हैं, आप बहुत बढ़िया काम करता है, तो आपका मन जो है ना क्या करेगा कि उसको लेने को, उसको परचेज करने को लेके करेगा। लेकिन उसी के कंपैरिजन में अगर उसको एडवर्टाइज करने के लिए एक मतलब काफ़ी नोन पर्सन जो ऑलरेडी जो है कंप्यूटर की फील्ड में कुछ अच्छा कर चुका हो या बहुत ज़्यादा मतलब प्रोफेशनल तरीके से बड़ा आदमी, बड़ा आदमी इन द सेंस मतलब एक सर्टन एज ग्रुप का पर्सन, ठीक है, ना कि पैसे वाला बंदा, ठीक है, और या वो जो है इंजीनियर है या किसी आ, आ, क्या कहते हैं प्रोग्रामिंग को लेकर के या उसको ऑलरेडी जो है टेक्निकल फील्ड में उसका एक्सपीरियंस है या नोन पर्सन है ऐसा कोई, अगर वो एडवर्टाइज करेगा तब ज़्यादा आप प्रभावित होंगे, तब ज़्यादा आपके लेने के चांसेस होंगे। ऑब्वियस सी बात है स्टूडेंट्स, आप बोलोगे जब कोई बड़ा व्यक्ति, बड़ा व्यक्ति कहने का मतलब पैसे वाला नहीं, बड़ा व्यक्ति कहने का मतलब कोई ऐसा प्रोफेशनल बंदा जो उस फील्ड से ऑलरेडी नोन है या उस फील्ड के बारे में जानता है या प्रोफेशनल है उसका, ठीक है, उसको नॉलेज है टेक्निकलिटी की, तो वो जब बताएगा तो आप इससे ज़्यादा प्रभावित होंगे, आपके लेने के चांसेस यहाँ पर है, जबकि सेम इन्फॉर्मेशन दूसरा कोई अगर ऑर्डिनरी पर्सन बताएगा तो, है ना। तो ऑब्वियस सी बात है, ये हमारा किस फैक्टर पर डिपेंड करता है, ये हमारी विश्वसनीयता एंड आकर्षकता, है ना। तो इसी वजह से यही तो रीजन है स्टूडेंट्स की जो सेलिब्रिटीज लोग होते हैं इनसे एडवर्टीजमेंट क्यों कराया जाता है, इनको इतना बड़ा बड़ा मतलब एक अमाउंट इनको मिलता है, इनसे हम ब्रांड इन, जो वैल्यू इनको मिलती है या इनको आ, इनके जो ब्रांड एम्बेसडर बेसिकली जो बनते हैं, क्यों बनते हैं, इनको इसी पर्पज से बनाया जाता है क्योंकि वो एक मतलब उनका एक फेस वैल्यू होती है स्टूडेंट्स, है ना। लेट्स से कि अगर कोई एक सेलिब्रिटी है, कोई अगर फिल्मी हीरोइन है, अब वो अगर किसी शैम्पू का, किसी साबुन का या किसी भी चीज़ का जो एडवर्टाइज करेगी तो वो ज़्यादा अफेक्टिव होगा कंपेरेटिवली कोई लोकल कोई पर्सन अगर उसका एडवर्टाइज करे, है ना। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने रखती है, ये बहुत ज़्यादा मायने रखती है स्टूडेंट्स। इसी वजह से जो जितनी भी एडवर्टाइजिंग कंपनीज हैं ऐसे ऐसे लोगों को पकड़ती हैं, सेलिब्रिटीज़ को, और उन्हीं से एडवर्टाइजमेंट कराती हैं। I hope आप ये भी समझ गए होंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट है स्टूडेंट्स संदेश की विशेषताएं। अब देखो संदेश की जो विशेषता है, मतलब जो भी इंफॉर्मेशन आपको मिल रही है, राइट, जो भी इंफॉर्मेशन मिल रही है वो किस तरह से आपको मिल रही है। जैसे मैं आपको कोई बात अगर समझा रहा हूँ, किसी की किसी भी चीज़ के बारे में विशेषता उसकी बता रहा हूँ, तो पहली बात तो वो लॉजिकल होना चाहिए। जैसे मैं यहाँ पर साइकोलॉजी आपको पढ़ा रहा हूँ, क्या मैं मनमानी पढ़ा रहा हूँ या मैं एग्जाम्पल जो दे रहा हूँ क्या ऐसे मतलब जो यहाँ के लॉजिकली जो मैं टॉपिक कवर कर रहा हूँ क्या उसे डायरेक्टली रिलेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। कि लेट से कि मैं आपको टॉपिक जो पढ़ा रहा हूँ, मेरा एग्जाम्पल कुछ और है, टॉपिक कुछ और है, रिलेट अगर नहीं हो पाएगा तो आप पढ़ना बंद कर दोगे, मुझसे बोलोगे यार पता नहीं बंदा क्या पढ़ाता है ये। लेकिन अगर लॉजिकली मैं अपने एग्जाम्पल को बिल्कुल आपका जो टॉपिक है उसके अकॉर्डिंग मैं जब सेट करके चलता हूं तो आपको लगता है नहीं यार हाँ यहाँ मैं लॉजिकली भी सही है, और हो सकता है मैं अपने एग्जाम्पल में कुछ इमोशनल चीज़ें भी डालूं, कुछ इमोशंस भी क्रिएट करूं, तो आप थोड़ा सा इमोशनल होकर के, थोड़ा सांवेगिक होकर के आप चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ पाएँ, है ना। तो यहाँ पर वही बताया जा रहा है संदेश की विशेषता है, संदेश किस तरह से दिया जाता है, संदेश का आदान प्रदान किस तरह से होता है, बहुत इंपॉर्टेंट रख, मायने रखता है, और उसके बेसिस से हमारे एटीट्यूड के अंदर परिवर्तन होते हैं। मैं आपको एग्जांपल दे देता हूं, यहाँ पर जिन्होंने एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ की साइकोलॉजी के बुक में इन्होंने दिया है, इन्होंने दिया है स्टूडेंट्स एक प्रेशर कुकर का एडवर्टीजमेंट बेसिकली, जो मैं आपको नेक्स्ट पेज बताता हूँ। उसको सबसे पहली बात, उसको तार्किक एक मतलब लॉजिकल एक रैशनल तरीके से, रैशनल मतलब होता है जहां आपकी बुद्धि लगी, इसे लॉजिकल भी आप कह सकते हैं, जहां रैशनल या लॉजिकल तरीके से, तार्किक तरीके से अगर आप प्रेशर कुकर की स्पेशलिटी को बताएंगे तो लोगों के वो दिमाग में बात जाएगी, लोग उस चीज को समझेंगे। पहला रीजन हो गया। दूसरा, सांवेगिक अपील, हाँ इमोशनल अपील, मतलब एक ऐसा कुछ फीलिंग्स वाली बात डाली जाए जिससे जो बंदा है उसको समझने के साथ साथ लॉजिकली भी समझे और फीलिंग वाइज इमोशनली भी उसको समझे। फिर डेफिनेट सी बात होगी कि वो पर्टिकुलर ब्रांड, वो पर्टिकुलर जो प्रोडक्ट है उसके दिमाग में बैठेगा, उससे उससे उसका जो एटीट्यूड है उसके नजरिए में परिवर्तन देखने को मिलेगा। तो संदेश की विशेषताएं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको भी फॉलो करती है एडवर्टाइजिंग कंपनी। यहाँ पर मैं एडवर्टाइजिंग कंपनी के बारे में ही सारी बातें नहीं बता रहा हूँ स्टूडेंट्स, यही ठीक इसी इसी ही तरह से हमारे एटीट्यूड के अंदर भी परिवर्तन देखने को मिलता है। अगर हम किसी से इंस्पायर होते हैं, किसी से एस्पायर होते हैं, तो यही सारे रीजन रीजंस होते हैं जिसकी वजह से हम अपने एटीट्यूड के अंदर परिवर्तन कर पाते हैं। जैसे कि इन्होंने यहाँ एग्जांपल दिया है एक प्रेशर कुकर का। कह रहे हैं प्रेशर कुकर में भोजन पकाने के लिए एक विज्ञापन यह इंगित करता है, मतलब यह बताता है कि इससे ईंधन की आ, जैसे भोजन बनाने वाली गैस एलपीजी की बचत होगी। ऑब्वियस सी बात है स्टूडेंट से बहुत लॉजिकल सी बात है, है ना। लॉजिकली रैशनली आप समझ सकते हो कि प्रेशर कुकर से अगर आप खाना बनाते हो तो आपका गैस जो है बचेगा, एलपीजी आपका बचेगा, आपका सिलेंडर देर में खर्च होगा, राइट। ओके, यहाँ लॉजिकली वाली बात हो गई। यह कम खर्चीला है, मितव्ययी है, मतलब आपका बिल्कुल आ, क्या कहते हैं, आपके बजट में है, बिल्कुल तार्किक अपील है ये। वैकल्पिक वैकल्पिक रूप से यह विज्ञापन यह भी बता सकता है कि प्रेशर कुकर में भोजन बनाना पोषक तत्वों को परिरक्षित करता है। अब देखो यहाँ इमोशन डाल दिया, उसने बताया कि जो इसके न्यूट्रिएंट्स है, जो जो न्यूट्रिएंट्स की वैल्यू है उन फूड आइटम्स में वो बनी रहती है, वो परिरक्षित रहती है। अब देखो इमोशनली आपको कनेक्ट कर दिया और उधर से आपको लॉजिकली कनेक्ट कर दिया, तो आप तो ऑब्वियस सी बात है प्रेशर कुकर लेके आएंगे ना। तो यही रीजन है, ये है तरीका, ये है अपील करने का तरीका स्टूडेंट्स, ठीक है। आपने देखा होगा अपील करने के लिए पता नहीं क्या क्या लोग करते हैं, है ना। आप क्रिकेट मैच में जाइए, वहां पर देखा होगा कि अपील जैसे जैसे ही सिक्सर या जैसे ही बाउंड्री पे जाता है बॉल, तो वहां अपीलिंग करने के लिए वहां कुछ लड़कियां खड़ी होती हैं जो अपील करने के लिए, उसको एक एम्फेसाइज देने के लिए, उसके पीछे बड़े बड़े कंपनी के बैनर होते हैं। मतलब एडवर्टाइज करने के लिए क्या क्या तरीका है, है ना। अल्टीमेट क्या है, अल्टीमेट सबने ब्रांड की वैल्यू को बढ़ाना और उससे जो है अपना रेवेन्यू बनाना, अपने कमाई को बढ़ाना, कंपनी के वैल्यूज को बढ़ाना है, ठीक है स्टूडेंट। उसी ठीक उसी तरह से हमारे अंदर भी जो एटीट्यूड देखने को मिलता है परिवर्तित, वो ऐसे ही होता है। कह रहा है संदेश द्वारा उद्दीप्त अभिप्रेरक मोटिव की अभिवृत्ति परिवर्तित को निर्धारित करता है। उदाहरण के लिए यह कहा जा सकता है कि दूध पीना व्यक्ति को स्वस्थ एवं सुंदर बनाता है, है ना। ऐसे कोई एक मिल्क प्रोडक्ट अगर आ गया, वो बता रहा है कि नहीं इसे पीने से आप स्वस्थ रहेंगे, सुंदर भी रहेंगे, तो कौन स्वस्थ और कौन सुंदर नहीं होना चाहिए जरा बताइए आप। तो आपके दिमाग के अंदर जब ये बातें डाली जाएगी, दूध पीने से बंदा स्वस्थ होता है, लॉजिक सी बात है यार, स्वस्थ होगा ही, है ना। अब ये बात अलग है हमें दूध नहीं पीना चाहिए, अब इस पे लेके कभी मैं चर्चा करूंगा, अलग बात है वो। आ, आ, उसके अगर हम स्वस्थ रहेंगे, सुंदर ऑटोमेटिकली दिखेंगे, तो इमोशनली भी कनेक्ट कर रहा है, लॉजिकली भी कनेक्ट कर रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है आप उस कंपनी का दूध परचेज करेंगे, है ना। अंततः संदेश को फैलाने का माध्यम मोड एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है कि मोड, अच्छा ये चीज मैंने आपको बता दी। यहाँ पर फिर ये बता रहे हैं कि किसी भी संदेश को अगर आप फैला रहे हो तो उसको किस बेसिस पे आप आदान प्रदान कर रहे हो, कैसे उसको आप फैला रहे हो। कह रहे संदेश का अप्रत्यक्ष प्रसारण जैसे कि पत्र, पुस्तिका या जन संचार माध्यम की तुलना में आमने सामने का प्रसारण अधिक प्रभावी होता है। आप जरा बताइए स्टूडेंट्स, अगर आपका कोई फ्रेंड अगर बताए कि तनिष्क क्रैश कोर्स में क्लास ट्वेल्थ की साइकोलॉजी या जो है साइकोलॉजी मनोविज्ञान बहुत अच्छे से पढ़ाई जाती है, तो आप कितना विश्वास करेंगे? कंपेरेटिवली अगर मैं एडवर्टाइज करूं अपने बारे में कि मैं बहुत अच्छी साइकोलॉजी पढ़ाता हूं, मैं बहुत बढ़िया पढ़ाता हूं, मैं बच्चों के लिए बड़ी मेहनत करता हूं, एक एक वीडियो को बनाने के लिए मैं बीस बीस घंटे लगा देता हूं और बच्चों आओ मेरी वीडियो देखो और पढ़ो, तो शायद मैं अगर आप अपने मुंह से बता के जब करूंगा तो शायद आपको मेरी बात कम पसंद आएगी। लेकिन वही अगर आपका कोई फ्रेंड बताए, कोई आपका रिलेटिव्स बताए, तो आपको बोलोगे नहीं यार ये जो मेरे चाचा हैं, मेरे ताऊ हैं, मेरे भाई हैं, मेरे नाना हैं, जो भी है ना आपके, वो आपको मतलब आपको ज़्यादा क्या कहते करेगा, अपील अपीलिंग लगेगा और आप उस केस में ज़्यादा मेरी वीडियो देखने की देखना पसंद करोगे। तो यहाँ पर आप किसके थ्रू प्रसारण कर रहे हो ये बात भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखी जा होती है। और यही रीज़न है यहाँ पर दोबारा से मैं सेलिब्रिटीज़ को लेके आना चाहूँगा। कोई ऑर्डिनरी पर्सन कोई बात बताएगा तो कम अपीलिंग होती है और वही कोई अगर नोन पर्सन बताएगा तो ज़्यादा अपीलिंग होती है। और उससे ज़्यादा अपीलिंग तब होती है जब आपका कोई अपना बंदा बताए, है ना, इसे ओरल मार्केटिंग कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये प्रेशर कुकर का एग्जांपल हो गया, इसे आप रीड कर लो, वीडियो को पॉज करके यहाँ पर आप देख लीजिए क्या इन्होंने लिखा है। और ये वाला एग्जांपल हो गया अभी जो मैंने जस्ट एग्जांपल दिया था कि ओरल अगर हम कोई चीज़ एडवर्टाइज करते हैं, जैसे यहाँ पर देखो इनको रेडियो से या जो है टेलीविजन से ऐसी जगह से इन्फॉर्मेशन जब मिलती है तो उस पर बिलीफ इतना जल्दी से नहीं जाता। लेकिन कोई डॉक्टर यहाँ पर कोई नर्स अगर आके आपको ओ के बारे में बताती है कि कितना बेनिफिशियल है बच्चों के लिए या लोगों के लिए, तो ये शायद ज़्यादा अपीलिंग होगा और ज़्यादा आप बिलीव कर पाएंगे, है ना। तो स्टूडेंट्स आई होप आप बहुत अच्छे से समझ पा रहे होंगे कि आ, किस तरह से हम अपने अभिवृत्ति के अंदर परिवर्तन ला सकते हैं। लास्ट आपका है स्टूडेंट्स, कह रहे हैं लक्ष्य की विशेषताएं, कह रहे हैं लक्ष्य के गुण जैसे अनुनयता, है ना, आ, प्रबल पूर्वाग्रह, स्ट्रॉन्ग प्रेजुडिसेस, आत्मसम्मान, सेल्फ एस्टीम और बुद्धि, इंटेलिजेंस। मतलब ये आपको इन्होंने बता दिया एक सडन मतलब लक्ष्य की विशेषता को लेकर के। लक्ष्य की विशेषता में अनुनयता आ जाएगा, इसे हम परसुसिबिलिटी कहेंगे, प्रबल पूर्वाग्रह स्ट्रॉन्ग प्रेजुडिसेस कहेंगे, आत्मसम्मान एक सेल्फ एस्टीम वाली बात होती है, बुद्धि होगी आपकी बुद्धि हो गई। करे अभिवृद्धि परिवर्तन को संभा, की संभावना एवं विस्तार को प्रभावित करते हैं, ये भी हमारे अभिवृद्धि एवं क्या कहते हैं अभिवृत्ति को परिवर्तित करने की संभावनाओं को विस्तार से प्रभावित करते हैं। कह रहा है वे लोग जिनका व्यक्तित्व अधिक खुला एवं लचीला होता है, मतलब जो इजली जो है अप, अपनी बातों आ, को जो है उनकी जो रिजिडिटी है, जो अपनी बात पे टिके होते हैं, आ, उसको छोड़कर किसी दूसरी बात को मानने लगते हैं, ऐसे जो लोग होते हैं आसानी से परिवर्तित हो जाते हैं। इस बात को यहाँ पर समझाया जा रहा है। कह रहे हैं मनो विज्ञापन करता मतलब जो एडवर्टाइजमेंट जो प्रोवाइड करते हैं, कह रहे हैं ऐसे लोगों से अधिक लाभान्वित होते हैं। कम प्रबल पूर्वाग्रह वाले लोगों की तुलना में प्रबल पूर्वाग्रह रखने वाले अभिवृत्ति परिवर्तन के लिए कम प्रवण होते हैं। कम प्रबल प्रवण का मतलब होता है उनके अंदर झुकाव कम होता है। जैसे कि कोई बंदा है उसने अपनी बात को बिल्कुल, उसका जो बिलीफ सिस्टम है, उसका जो प्रिंसिपल है, जो वैल्यूज उसने पक्का कर रखा है, तो उसको बदलना, उसके एटीट्यूड को बदलना मुश्किल है कंपेरेटिवली जिसने पक्का नहीं कर रखा है, जो ज़्यादा अपनी बातों को लेकर रिजिड नहीं होता। रिजिड मतलब एकदम बिल्कुल पक्का या सॉलिड आप कह सकते हैं, ठीक है। तो उसकी प्रवणता कम होगी। प्रवणता मतलब होता है झुकाव, तो उसका झुकाव कम होगा। उच्च आत्मसम्मान वाले की तुलना में वैसे लोग जिनमें आत्मसम्मान की कमी है, जिसका सेल्फ स्टीम या जिसका सेल्फ रिस्पेक्ट डाउन होता है, उनको बदलना ज़्यादा ईजी है कंपेरेटिवली जिसका सेल्फ स्टीम या सेल्फ रिस्पेक्ट ज़्यादा है। तो आई होप स्टूडेंट्स आप समझ गए होंगे बहुत अच्छे से। तो यहाँ वही बात बताई है, तो ये फैक्टर्स आप रीड आउट कर लेंगे। और बस आज की क्लास में हमने स्टूडेंट्स यही तक सीखना था। अगली क्लास में हम लोग फिर मिलेंगे और अभिवृत्ति को लेकर के और भी डिटेल में हम लोग स्टडी करेंगे। सो, यहाँ पर मैं यहाँ तक रीड नहीं कर रहा हूँ, उसी चीज़ को आगे एलोबरेट और कर रहे हैं, कुछ खास नहीं है, वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं करना चाहता मैं, ठीक है। मेरा यही गोल रहता है यार वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो, लेकिन फिर बड़ी हो जाती है। आखिरी में स्टूडेंट्स आप सबसे मेरा एक, आप कह सकते हैं मैं भी एक तरह से मार्केटिंग कर रहा हूँ, ऑब्वियस सी बात है, मैं इसे मार्केटिंग ही कहूँगा। और मार्केटिंग ये है स्टूडेंट्स की एग्जाम बूस्टर से आप लोग सैंपल पेपर पढ़ते हो, अलग अलग बुक्स पढ़ते हो, अलग अलग स्टडी मटेरियल लेके आते हो, जिसको आप ऐसे राइटर्स जिनको आप जानते नहीं, जिनको पहचानते नहीं, उनको पढ़ते हो। तो अगर आप मनोविज्ञान आप पढ़ रहे हो, मनोविज्ञान की स्टडी आप कर रहे हो, तो क्लास ट्वेल्थ की साइकोलॉजी के लिए आप मेरे एग्जाम बूस्टर को ज्वाइन कीजिए। या अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जैसे आप UPSC या CET या टेट एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या अदर पीएससी लेवल के एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं जहां पर आपका मनोविज्ञान विषय है, तो आप हमारे इस कोर्स से ज्वाइन हो जाइए स्टूडेंट्स। डेफिनेटली मैं आपको गाइड करूंगा और आपको best to best study material notes provide करूंगा। हमारा जो साइकोलॉजी नोट्स क्लास ट्वेल्थ का है, जो कि आपके 2022 के बोर्ड एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है, और इसी तरह से आने वाले और भी जितने एग्जाम होंगे, 2022 की बात कर रहे हैं, 23, 24, 25, जितने भी आने वाले वर्सेस वर्ष होंगे, सभी सालों में हम ये स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करेंगे, आपको क्लासेस प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो इसका मैं कुछ ग्लिम्पस दे देता हूँ, झलक, ताकि वीडियो बड़ी ना हो, फटाफट रीड कर लीजिए, पढ़ लीजिए। और अगर किसी भाई बंधु को लगता है कि इसे ज्वाइन करना, सो डेफिनेटली आप हमसे जुड़ सकते हैं student. So till then take care and thank you so much student.